चले मैं अभी आग लगा दूँ गाड़ी को। यहीं पे इनके इनके सर्विस सेंटर के बाहर ही आग लगा दूँगा।
जब से गाड़ी ली है मैं परेशानी हो रही है उस गाड़ी को लेके। कभी कुछ प्रॉब्लम आए थे कभी कभी कुछ आ रही अब बीच में मैंने आठ हज़ार रुपये लगाए। डेढ़ महीने से मेरी गाड़ी खड़ी हुई थी। मैं सिर्फ बसों के धक्के खा रहा था डेढ़ महीने से।
तीस सितंबर को क्या हुआ कि ये चली ही नहीं उसके बाद। फिर क्रेन बुला के उनके सर्विस सेंटर पे एक तारीख को पहुँचाया मैंने।
दोस्तों, कभी बार बार ख़राब होने या कभी कभी आग लगने की वजह से ओला का स्कूटर सुर्खियों में बना रहा, लेकिन ओला का ये स्कूटर कुछ अलग ही वजहों से चर्चा में बना हुआ है। हुआ कुछ यूँ था कि कॉमेडियन कुनाल कामरा और ओला के सीईओ भाविश अग्रवाल के बीच ओला स्कूटर को लेकर काफ़ी सोशल मीडिया एक्स पर भिड़ंत के रूप में देखा गया है। क्या थी पूरी घटना और कुनाल कामरा ने क्या कहा था पर भाविश अग्रवाल इतना भड़क गए थे, सब कुछ जानेंगे आज हम विस्तार से। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Ankit और आपका स्वागत है Study with Ankit में। दरअसल कॉमेडियन कुनाल कामरा ने पिछले दिनों एक्स पर एक तस्वीर डालते हुए लिखा था कि क्या भारतीय ग्राहकों की कोई आवाज़ है, क्या वे इसके हकदार हैं? दोपहिया वाहन कई दिहाड़ी मजदूरों की जीवन रेखा है। उन्होंने इसके बाद हमारे परिवहन मंत्री नितिन गडकरी जी को भी टैग करते हुए क्वेश्चन किया था कि कैसे भारतीय इस तरह से इलेक्ट्रॉनिक्स व्हीकल्स का इस्तेमाल करेंगे। इस ट्वीट के बाहर आने के बाद ओला के सीईओ भाविश अग्रवाल भड़क गए और उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा, कुनाल कामरा आपको इतनी ही चिंता है तो आप आइए और आप हमारी हेल्प करिए। आपको जितना पैसा पेड ट्वीट और आपके फेल्ड कॉमेडी करियर से मिलता है उससे ज़्यादा पैसा मैं आपको दूंगा। मदद नहीं कर सकते तो शांति से बैठिए, हमें अपने असल ग्राहकों की समस्याओं पर ध्यान देने दीजिए। इसके बाद ट्वीट्स का बवाल मच गया। कुनाल कामरा शिकायतों के लेख और डाटा पोस्ट करते रहे और भाविश अग्रवाल उनके कॉमेडी करियर को लेकर पोस्ट करते रहे। लेकिन इस बात से अगले ही दिन ओला इलेक्ट्रिक का शेयर आठ परसेंट गिरकर नब्बे दशमलव दो छः रुपये तक आ गया। वहीं एक्स पर मानो ओला यूजर्स की शिकायतों का तूफान आ गया हो और केंद्र सरकार तक भी इन शिकायतों के गूंज पहुंची। तो the central consumer protection authority ने कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 के कई प्रावधानों को उल्लंघन देखते हुए एक नोटिस जारी कर दिया है। इस नोटिस में कहा गया है कि कंपनी ने अपनी सर्विसेज भ्रामक एडवर्टीजमेंट, अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस और कस्टमर के राइट्स का वायलेशन किया है और इस नोटिस का जवाब ओला इलेक्ट्रिक्स को 15 दिनों के भीतर देना होगा। लेकिन ये पहला मौका नहीं है जब ओला इलेक्ट्रिक्स विवादों में आई हो। कंपनी पहले से ही अपनी खराब सर्विसेज को लेकर आलोचना का पात्र बनती रही है, जिससे इसके शेयर प्राइसेस भी नीचे आते रहे हैं। इससे साफ पता चलता है कि कंपनी मुसीबतों से जूझ रही है। देखिए, ये पहली शिकायत नहीं है जो ओला सर्विसेज पर लगी है। मीडिया रिपोर्ट्स और सोशल मीडिया में आए दिन इस तरह की शिकायतें देखने को मिलती हैं कि किसी स्कूटर ने आग पकड़ ली या किसी कस्टमर को प्रॉपर सर्विस नहीं मिली, जिससे परेशान होकर उसने ही ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर को स्वयं से ही क्षतिग्रस्त कर दी। तो इससे एक बात तो साफ है कि ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर्स के ढेरों शिकायतें हैं, पर पहले शायद किसी बड़े सेलिब्रिटी ने एक्स पर जाकर इस तरह शिकायत नहीं की। देखिए, जिस रेंज की ये गाड़ी है तो इसे आम हमारी आपकी तरह का ही कस्टमर खरीदता है और अपनी ज़रूरत के लिए या तो अपनी रोजी रोटी के लिए खरीदता है।
और आम लोगों के इतने फॉलोअर्स नहीं होते कि ये बात ओला के ऑफिशियल तक पहुँचे, तो शायद उन्हें पता भी नहीं चलती होगी या वे इस बात पे ध्यान भी नहीं देते होंगे। तो इस बार उन्हें एक बड़े इन्फ्लुएंसर ने शिकायत की तो उन्हें याद पड़ा हो और उन्हें बुरा लगा हो। तो शिकायत करना तो अच्छी बात होती है ताकि आप अपनी गुणवत्ता पर और ध्यान दे सकें। और अगर आप कंपनी के तौर पर देखें तो सॉरी और इनकन्वीनियंट जैसे शब्द शायद आज इसी दिन के लिए बनाए गए थे ताकि आप अपनी गलतियां रियलाइज़ कर सकें और अपने काम पर और अच्छे से फोकस करें। लेकिन यहाँ पर तो आप पे ही सवाल कर दिया गया कि आप रियल कस्टमर हैं ही नहीं। तो मान लें कि कामरा रियल कस्टमर नहीं भी हैं तो हर क्लास की शिकायत उसे भी दिखती ही होंगी और उसने इन्हें आइडेंटिफाई करके हाईलाइट किया है ताकि आप इस पर ध्यान दे सकें। खैर, अगर बात करें ओला के सीईओ भाविश अग्रवाल की, तो वो इस तरह की सुर्खियों में पहली बार नहीं आए हैं, बल्कि वो इससे पहले भी कई बार ऐसे ही सुर्खियों में आते रहे हैं। इससे पहले भी वे वर्क लाइफ बैलेंस पर बात करके बुरी तरह फंस गए थे। इसमें उन्होंने कहा था कि सैटरडे संडे हॉलीडे नहीं होना चाहिए क्योंकि ये सब वेस्टर्न इम्पोर्ट है। हम भारतीय लूनर कैलेंडर यूज़ करते हैं, वहाँ इन हॉलीडेज़ का कोई प्रावधान नहीं है। पर वे ये भूल गए थे कि जब वे कैलेंडर बने होंगे तब शायद ना ही टेक्नोलॉजी रही होगी और ना ही कॉरपोरेशन और ऑर्गेनाइजेशन जैसे शब्द रहे होंगे। तो अगर देखा जाए तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की शुरुआत के बाद से ही सब कुछ बदला है, तो वर्क लाइफ बैलेंस का कॉन्सेप्ट भी तभी से आया होगा। तो ये भाविश अग्रवाल अपने काम के लिए तो प्रोडक्टिविटी की बात करते हैं, पर जब बात इनके अपने प्रोडक्ट की हो तो ये क्रिटिसिज्म नहीं ले पाते। इसी वर्क लाइफ बैलेंस के लिए शायद ओला स्कूटर सैटरडे और संडे को स्टार्ट भी नहीं होता। ये तो सिर्फ एक मजाक है, पर असल में देखा जाए तो ओला को इस पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर भारत में इलेक्ट्रिक स्कूटर कैटेगरी में सबसे अधिक मार्केट शेयर है और उनका अन्य कॉम्पिटिटर कंपनी से मार्जिन भी बहुत ज़्यादा है। तो उन्हें ये फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करानी चाहिए ताकि कस्टमर परेशान ना हो। आजकल के समय में जब मिडिल क्लास बड़ी मुश्किल से पैसे का इंतजाम करके ईवी स्कूटर खरीद पाता है और कई तो अपनी रोजी रोटी के लिए ही लोन करा के इन गाड़ियों को खरीदते हैं, लेकिन जब ये गाड़ियां उन्हें इस तरह परेशान करेंगी और वे इन गाड़ियों की शिकायत के लिए आपके पास ही आएंगे और अगर आप इन्हें प्रॉपर हेल्प नहीं करेंगे तो वे कहाँ जाएंगे, क्योंकि जिन्होंने पूरे पैसे अपने पास से दिए हैं वे तो आपकी सर्विस का इंतज़ार कर भी लेंगे। पर किसी व्यक्ति ने अगर लोन पर गाड़ी ली है और वो किसी अन्य कंपनी में जॉब करके या कोई सर्विस डिलीवर करके उस पैसे से लोन चुकाने का सोच रहा है या तो अपनी रोजी रोटी के बारे में सोच रहा है, तो उस व्यक्ति का क्या होगा? वो तो इंतज़ार नहीं कर पाएगा, उस पर दोहरी मार होगी जिसे वो कभी भी सह नहीं पाएगा और इस मार से वो शायद कभी उबर भी नहीं पाएगा। अंत में मैं बस यही कहना चाहूँगा कि आप अपनी मेहनत की कमाई कहीं भी देने से पहले थोड़ी जांच परख ज़रूर कर लें और सरकार को भी इन तरह की कंपनियों पर ध्यान देने की ज़रूरत है ताकि किसी का भी अहित ना हो सके। धन्यवाद, जय हिंद। आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।